नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC ANM 9212 भर्ती से संबंधित। यहाँ पर जो कुछ भी आज की पूरी अपडेट है आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। चाहे आयोग से क्या अपडेट है, डिप्टी सीएम से मुलाकात हुई कि नहीं हुई, सीएम आवास पर मुख्यमंत्री जी से मुलाकात हुई कि नहीं हुई और वहाँ पर क्या हुआ, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो को आप बिना स्किप किए पूरा देखिएगा और सबसे पहले आप वीडियो को लाइक आप सभी ज़रूर कर दिया करें, शेयर भी आप सभी कर दिया करें ताकि सभी तक सही जानकारी पहुँचे। क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि लगातार आप सभी के कमेंट आ रहे हैं, आप लोग उसमें जो चीज़ें बता रहे हैं वो चीज़ें हैं ही नहीं। जैसे कोई बता रहा है कि तीस तीस सितंबर तक रिजल्ट भेज दिया जाएगा, कोई कह रहे हैं कि पंद्रह अक्टूबर तक ज्वाइनिंग मिल जाएगी, इस प्रकार से चीज़ें भी बता रहे हैं कुछ लोग। कोई कह रहे हैं कि तीस सितंबर से जो एएनएम की फिर से नई अस्थायी भर्ती आ रही है, जबकि अभी तो अभी आगे भी कम से कम पाँच छः महीने तक तो अभी कोई उसकी आ, ऐसी जानकारी ही नहीं, कोई नई भर्ती फिर से एएनएम की अस्थायी आने वाली है। एक भर्ती है संविदा वाली जो कि एनएचएम से आएगी आठ हज़ार सैंतीस पदों वाली, लेकिन अभी उसकी कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है। अभी उसमें जो पुराना जो रिजल्ट भर्ती है उन पाँच हज़ार वाला जिसमें उनतीस सौ इकहत्तर पदों पर भर्ती चल रही थी, अभी उसमें कुछ ज़िलों का रिजल्ट नहीं आया हुआ है, जैसे आजमगढ़ जिला व कुछ अन्य ज़िले हैं। ठीक है, तो जो भी है यहाँ पर आपको ज्वाइनिंग को लेकर के आज के जो धरने पर धरना हुआ था, धरना प्रदर्शन का पूरा जो आज का निष्कर्ष क्या निकला वो आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आप सभी को बता दें कि सबसे पहले बड़ी संख्या में एएनएम बहनें UPSSSC आयोग पर पहुंची थी और हमने आपको, मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले ये देखिए, हमने यहाँ पर अमिताभ अग्निहोत्री जी हो गए, टीवी नाइन, न्यूज़ एटीन, जितने भी लगभग हमने छः सात न्यूज़ चैनल वालों को हमने आपके आज की जो धरना हुआ था उसका हमने कुछ वीडियो क्लिप्स और कुछ इमेज हमने और पूरा लिख करके हमने, आप इसमें देख भी सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, इस प्रकार से लिख करके हमने पूरे भर्ती के बारे में संक्षेप में उनको जानकारी भेज दी थी। और हमारे स्तर से ये पूरी कोशिश थी कि आपका जो धरना है वो पूरी तरह से मामला हाईलाइट हो, लेकिन आप देखेंगे इसमें कई तरह की ऐसे भी जो भ्रामक खबरें भी बीच में आ जाती हैं। और पहले भी आप देखेंगे कि पंद्रह अक्टूबर से ज्वाइनिंग मिलेगी, पंद्रह अक्टूबर तक ज्वाइनिंग लेटर, इस तरह की जो चीज़ें लोग बताते रहते हैं। जबकि और एक चीज़ और लोग बता रहे होंगे कि उसमें प्रोविजनल की वजह से यहाँ पर आयोग ने समय लिया है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। कोर्ट मैटर की वजह से ये समय लिया गया है, कोर्ट मैटर की वजह से। और मान लीजिए, मैं देखिए कुछ किसी को नहीं पता है कि भविष्य में क्या होने वाला है, आयोग ने कोई कमिटमेंट नहीं किया है। आयोग के सचिव महोदय से जब कुछ बहनें मिलने के लिए गई थी और जो कुछ भी चीज़ें उन्होंने बताई थी, मैं उन्हीं के द्वारा जो भी चीज़ें बताई गई थी हमने आपको एक वीडियो में सुनाया भी पूरा। तो वहाँ से बताया गया कि अभी आप सबके जो रिजल्ट की फ़ाइल है हम पंद्रह अक्टूबर तक भेज देंगे आपके परिवार कल्याण विभाग को। आगे जो कुछ भी आपके लिए ऑफिशियल नोटिस आना हो, मतलब जो कुछ भी पत्राचार होना हो, उसमें प्रोविजनल के लिए पहले डीबी कराई जाएगी, वो सब कुछ परिवार कल्याण विभाग से होगा। पंद्रह दिन का समय अतिरिक्त दिया जाएगा जिनके डॉक्यूमेंट्स में कमी होगी, और उनका डीबी होने के बाद फिर आगे सबकी ज्वाइनिंग एक साथ होगी। इतना ही सारी बातें बताई गई थी।
ज्ञापन दिया गया, ज्ञापन की रिसीविंग वहाँ से मिली, इतना हुआ आयोग से। डिप्टी सीएम आवास पर जो बहनें गई थी वहाँ पर डिप्टी सीएम के बारे में बताया गया कि आज वो लखनऊ में नहीं है, किसी ज़िले में प्रवास पर हैं। तो डिप्टी सीएम आवास पर ज्ञापन दिया गया, वहाँ पर डिप्टी सीएम से मुलाकात की, हमें कोई जानकारी नहीं है। जब deputy CM Brajesh Pathak sir Lucknow में होंगे तब तो उनसे मुलाकात हो पाएगी। ये हो सकता है कि उनसे फ़ोन पर बात कराई गई हो, ऐसा कुछ हो सकता है, बट ऐसी कोई जानकारी हमें प्राप्त नहीं हुई। ज्ञापन दिया गया, इतना बिल्कुल सच है। फिर सीएम आवास पर जब बहनें गई तो वहाँ पर पुलिस प्रशासन ने सुरक्षा का हवाला देते हुए कुछ बहनों को वहाँ पर रुकने दिया, बाकी बहनों को इको गार्डन भेज दिया। पुलिस की जो अपनी वैन होती है, बस होती है, उससे कुछ बहनें वहाँ पर रुकी हुई थी काफ़ी समय तक कि मुख्यमंत्री जी से मुलाकात हो पाएगी। ज्ञापन देखिए हर जगह दिया जाता है, ज्ञापन तो वहाँ पर ले लेते हैं वो लोग, लेकिन मुख्यमंत्री जी से मुलाकात की कोई भी खबर अभी तक नहीं मिली है कि सीएम योगी जी से मुलाकात हुई है क्या एएनएम बहनों की। अब यहाँ पर देखिए, जो लोग ये कह रहे हैं पंद्रह अक्टूबर तक ज्वाइनिंग लेटर मिलने वाला, पूरी तरह से ये न्यूज़ जो है ये गलत है। इस प्रकार की कोई भी चीज़ें जब कहीं से बताई ही नहीं गई तो ये फिर कहाँ से लोग बता रहे हैं। पंद्रह अक्टूबर तक जो रिजल्ट भेजना है, ऐसा आयोग के सचिव महोदय ने बोला, अवनीश सक्सेना सर ने, पंद्रह अक्टूबर तक रिजल्ट भेज देंगे, लेकिन उसमें क्या गारंटी है, क्या कमिटमेंट है उनका कि आप रिजल्ट भेज देंगे। और अभी आपने डेढ़ महीने से ज़्यादा समय ऑलरेडी ले लिया है, जबकि मुख्यमंत्री जी की सौ दिन की कार्य योजना में ये भर्ती शामिल है। मुख्यमंत्री जी का निर्देश था, रिजल्ट जल्दी तो आ गया था, उसमें भी बहुत देरी हो रही थी। इसी तरह से यहाँ पर एक बार फिर से ज्वाइनिंग में देरी हो रही है। मुख्यमंत्री जी का निर्देश भर हो जाए, ज्वाइनिंग की प्रोसेस बहुत जल्द आगे बढ़ जाएगी। और इसमें जो भी अभी आगे समय लिया गया है कोर्ट मैटर की वजह से, जहाँ तक मुझे पता है कोर्ट मैटर की वजह से, बाकी आयोग के सचिव माननीय और माननीय अध्यक्ष जाने कि किस वजह से इतनी यहाँ पर देरी हो रही है, जबकि इस पर कार्य हो जाना चाहिए था कंप्लीट। और <clears throat> मान लीजिए अभी जो मैटर कोर्ट में है, आज भी एक कोर्ट में सुनवाई थी, उसकी अपडेट हम सेपरेट वीडियो में आपको बता देंगे कि क्या हुआ कोर्ट में। और जो लखनऊ हाई कोर्ट में डेट लगी है दस और बारह अक्टूबर की, लाइकली टू बी लिस्टेड है, अभी कंफर्म डेट नहीं बट कंफर्म हो सकता है। तो अगर मान लीजिए कल को जो पिटिशनर है कोर्ट में, अगर उनकी अधिवक्ता ये बोले जज साहब से कि सर हमारे जो याची हैं उनका हित प्रभावित ना हो, तो अभी जो है ज्वाइनिंग लेटर पे रोक लगा दीजिए। देखिए भर्ती में कोई स्टे लगने जैसी कोई बात अभी आगे भी आपको देखने को बहुत कम उम्मीद है, ठीक है। लेकिन ये एक प्रोसीजर का भाग होता है कि ऐसा ना हो कि वहाँ पर एक इंटरिम रिलीफ, अंतरिम राहत अगर उनको दे दी गई तो उस स्थिति में ये होगा कि फिर फिर ज्वाइनिंग लेटर पर जो है एक तरह से रोक लग सकती है। देखिए मैं ये सब चीज़ें क्या होगा किसी को नहीं पता है, बट अभी जो पन, जो अभी समय दिया गया आयोग के सचिव महोदय की तरफ से, लेकिन वही मैं उसके लिए कह रहा हूँ कि अगर कल को ऐसा हो गया कोर्ट में कुछ भी, तो उसके बाद फिर आयोग के पास एक नया बहाना हो जाएगा कि अभी हम इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं। या फिर अभी आप देखेंगे पंद्रह सोलह अक्टूबर को पीईटी का एग्ज़ाम है, फिर उसमें नया बहाना हो जाएगा कुछ। मान लीजिए अगर पंद्रह तक नहीं, अगर मान लीजिए कोर्ट से कोई ऐसा आदेश नहीं आता है, कोई ऐसा इंटरिम रिलीफ नहीं मिलता है, स्टे, देखिए स्टे के लिए मैं पहले भी कह रहा हूँ, स्टे जैसा कुछ इस भर्ती में नहीं होने वाला है, बहुत कम उम्मीद है ज्वाइनिंग आप सबकी होगी। बट कुछ अगर इंटरिम रिलीफ जैसा कुछ अगर हुआ, अंतरिम राहत जैसा कुछ हुआ अगर याचियों के लिए, उस स्थिति में भी ज्वाइनिंग में देरी हो सकती है। वो चीज़ें बाद में प्रूफ होंगी कि उनके साथ गलत हुआ है कि नहीं हुआ है, वो चीज़ें बाद में प्रूफ होंगी। वो माननीय कोर्ट का काम है, आयोग को जवाब लगाना है, वो कोर्ट में जो कुछ भी चीज़ें होंगी डिसाइड होंगी, हम आप उसमें कुछ नहीं कह सकते हैं पहले से। लेकिन अभी जो समय लिया गया है उसकी वजह से अगर आगे देरी हुई, आयोग के पास तो बहुत सारे बहाने हो जाएंगे, फिर आप क्या करेंगे? तो ये ज्वाइनिंग में देरी हो सकती है। और मैंने जब जब ये चीज़ें आयोग के सचिव महोदय की तरफ से बताई गई थी, हमने तुरंत उस समय दो तीन वीडियो बनाए थे कि आप लोग जो है ज्वाइनिंग को लेकर के, ज्वाइनिंग जल्द से जल्द शुरू हो, इसको लेकर के पूरा प्रयास करिए। इस कमिटमेंट से, इस आश्वासन से कुछ भी नहीं होने वाला है, उसमें हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अगर नहीं हुआ तो फिर आगे कितनी देरी होगी कुछ नहीं कहा जा सकता है। दूसरी बात देखिए, जो प्रोविजनल का मैटर है, जैसा कि आयोग के सचिव सर ने कहा कि प्रोविजनल वाला जो मैटर है वो आपके विभाग से होगा, वो सर आप क्यों नहीं कराएंगे? हमें तो ये नहीं समझ में आ रहा, आप आ रहा है सर उसे आप क्यों नहीं कराएंगे? जब आपने सबकी डीबी कराई है, प्रोविजनल का भी डीबी आप करा देते। ऐसा तो है नहीं कि जो है सबका अनुभव की वजह से ही सबका डीबी दिक्कत हुई है, या फिर किसी ऐसे डॉक्यूमेंट की वजह से किसी के नाम वगैरह में माइनर मिस्टेक हो सकती है, किसी का सिग्नेचर छूटा, किसी का कुछ छूटा, सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास पहले से जमा है। तो प्रोविजनल आयोग की तरफ से ही होना चाहिए था, सबका रिजल्ट क्लियर करके ही आयोग को, विभाग को भेजा जाना चाहिए था, ताकि सबकी ज्वाइनिंग वहाँ पर तुरंत हो। फिर ऐसा ना हो कि विभाग में जाने के बाद फिर वहाँ से समय लिया जाए, कितना समय लगे वहाँ पर। तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पर थी जो बिल्कुल हमने आपको सही सही बताई हैं। और बाकी अगर और लोग क्या बता रहे हैं हमें नहीं पता, आप लोग कमेंट करके बताते हैं कि वहाँ पर ये बताया जा रहा है पंद्रह अक्टूबर को ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा इस तरह से। तो कोर्ट वाला मामला है और हो सकता है कि उन लोग उन लोगों की तरफ से ये सब जो है इस तरह की झूठी खबर भी फैलाई जाए, ताकि आप लोग जो है आराम से निश्चिंत होकर के रहें कि चलिए ज्वाइनिंग तो हम सबकी हो जाएगी पंद्रह अक्टूबर तक, तब तक इनकी जो है कोर्ट में अगली सुनवाई हो जाए, अगली सुनवाई की जो डेट लगी तब तक कोर्ट में सुनवाई हो जाए, कुछ उन्हें वहाँ से राहत मिल जाए। तो ये सब चीज़ें हो सकती है। देखिए मैं किसी के ऊपर कोई आरोप नहीं लगा रहा हूँ, बट जिस प्रकार की चीज़ें हो सकती है मैं उसको लेकर के सारी बातें बता रहा था। बाकी मैं तो उन बहनों के साथ भी लगातार हूँ जिनके साथ कुछ अन्याय गलत हुआ है, ऐसी उनकी शिकायत है, और उनको अगर, अगर कोई भी ऐसी चीज़ें होती है तो उनको न्याय मिलना ही मिलना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पर आपको सभी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। और मुख्यमंत्री आवास से देखिए कुछ बहनें दूर से आई हुई थी, कुछ नज़दीक से आई हुई थी, कुछ लोग जो है जल्दी निकल गए थे, बाकी बहनें भी अपने घर जो है सकुशल पहुँच जाए इसकी कामना करते हैं। और जो भी बहनें आज आई हुई थी धरने में, कुछ गार्जियन भी उनके साथ आए हुए थे, आए हुए थे, कुछ भाई भी आए हुए थे, सबका बहुत बहुत धन्यवाद है। और आप लोगों का धरना सफल तभी माना जाता जब यहाँ पर ज्वाइनिंग की प्रोसेस जल्द स्टार्ट हो जाती। मुख्यमंत्री जी से अगर मुलाकात हो गई होती तो समझ लीजिए कि बहुत अच्छा हुआ होता। बिना उनसे मुलाकात किए कहीं ना कहीं चीज़ें पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हो पाती है। अगर उन्होंने बोल दिया होता कि नहीं इस प्रकार से हम करने वाले, तो वहाँ पर चीज़ें हो सकती थी। बाकी ऐसे तो कोई भी बहाना लगा सकते हैं कल को आयोग से कि आगे ये चीज़ें हैं तो हम क्या कर सकते हैं उसमें, इस वजह से ज्वाइनिंग लेटर अभी या फिर जो भी कार्रवाई है आगे की अगर वो नहीं बढ़ती है तो डेढ़ महीने में जब आपने कुछ नहीं किया तो आगे पंद्रह बीस दिन में आप कर देंगे। ये तो एक तरह से कोई ऑफिशियल नोटिस इसका आ जाता आयोग से, तो चलिए हम उसके बिहाफ पर वेट कर सकते थे।
ठीक है, बाकी जो भी कोर्ट वाला मैटर है, देखिए हमने कोर्ट वाले मैटर को लेकर के भी सुबह वाले वीडियो में आप सभी को बताया था, चाहे वो रिजर्वेशन का हो, चाहे संविदा वेटेज का हो, चाहे रिक्त सीटों पर जो संविदा एएनएम बहनें हैं तो उनको अस्थायी कर दिया जाए, तो कि इस तरह की चीज़ें भर्ती के परिप्रेक्ष्य में तो ये मांग मतलब सही नहीं है। वो तो सरकार के ऊपर है, अगर वो चाहे तो परमानेंट कर सकते हैं, उन बहनों को कर देते तो बहुत अच्छा होता। इसी तरह से खाली सीटों पर जो भर्ती है उसको भी लेकर के गवर्नमेंट के हाथ में है। हाँ, जिनके नंबर ज़्यादा वाली शिकायत है उनके डॉक्यूमेंट्स आदि चेक करवाना ये सब आयोग को करना था, अगर वो पहले कर दिए तो, तो मैटर कोर्ट में जाता ही नहीं। खैर जो भी चीज़ें होंगी, जो भी आगे सुनवाई होगी चलती रहेगी और जो कुछ भी उसकी अपडेट होगी वो भी आपको बताई जाएगी। बट ज्वाइनिंग को लेकर के आप सभी को संगठित रहना है और आज जितना प्रयास हुआ इसी प्रयास को आगे आप सभी को कंटिन्यू रखना होगा कि जल्द से जल्द ज्वाइनिंग हो। देरी होने पर फिर आगे कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, देरी नहीं होनी चाहिए। अगर आप सबका सिलेक्शन हुआ है सही तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है, जो सिलेक्शन लिस्ट आयोग ने सही तरीके से ही जारी की होगी। कितनी बार जो है सबके डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर रीचेक उन लोगों ने किए थे आयोग के अधिकारियों के माध्यम से, सचिव सर ने या अध्यक्ष सर ने स्वयं जो है पूरे भर्ती को देखा था उसमें, और अंतिम रिजल्ट जारी होने से पहले भी पूरा एक बार जो है रिजल्ट देखा गया था उसमें। तो रिजल्ट में कोई गड़बड़ी तो नहीं होनी चाहिए, बट जो भी शिकायतें होती है उनका निस्तारण करना भी आयोग का एक कार्य होता है कि उनको एक बार बता दिया जाए कि किस वजह से उनका सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है, या किसी के साथ जाने अनजाने में कोई त्रुटि हो गई हो तो उनका सही किया जाए, बजाय इसके कि जो लोग सिलेक्ट हो चुके हैं जिनका सिलेक्शन लिस्ट में रोल नंबर है उन बहनों की ज्वाइनिंग न करवाने के, बल्कि उनकी ज्वाइनिंग को तुरंत प्रोसेस जो है आगे बढ़नी चाहिए। और प्रोविजनल भी आयोग अपने स्तर से कर ले, इसकी भी मांग होनी चाहिए कि सर प्रोविजनल जो है वो मामला और डीबी जो है आप अपने ही स्तर से क्लियर करवाएं। ठीक है, तो वीडियो को पूरा सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। पूरी सही जानकारी आपको तभी प्राप्त होती है जब आप वीडियो आप पूरा देखते हैं हमारा। और आप सभी से हम बार बार कहते भी हैं कि वीडियो को आप लोग पूरा देखा करिए बिना स्किप किए, और लाइक शेयर आप सभी ज़रूर कर दिया करें। धन्यवाद।